Hello everyone, welcome to Talent Hub Smart Study. इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं राजस्थान के ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग के बारे में। इससे पहले दो स्टेट मैंने आपको बता दिए हैं, उसके लिंक मैं आपको ऊपर दे दूंगी। तो जो लोग भी किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो प्लीज़ इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा।
तो आइए हम शुरू करते हैं राजस्थान के जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग के बारे में। ये एरिया आप देख रहे हैं, ये राजस्थान है। तो राजस्थान से जिसे जीआई टैग्स मिले हुए हैं वो हैं blue pottery of Jaipur, Kathputli, Sanganeri hand block printing, Kota Doria, Molela clay work, Bikaneri bhujia, Bagru hand block print और थेवा आर्ट वर्क। तो मैं तो पहले मैं आपको कोटा डोरिया के बारे में बता देती हूँ। कोटा डोरिया एक टाइप की साड़ी होती है जो कि कोटा में बनी होती है और ये प्योर कॉटन और सिल्क से बनी होती है और इस, इसमें स्क्वायर जैसे पैटर्न्स होते हैं जिन्हें खाट बोला जाता है, उन पैटर्न्स को खाट बोला जाता है। ओरिजिनली जो ये साड़ी थी ये मैसूर से आई थी, तो इसलिए इसे मसूरिया भी बोलते हैं कभी-कभी। और वहाँ के जो वेवर्स थे वो इसको कोटा लाए थे और एक राव किशन सिंह थे जो कि मुगल आर्मी में जनरल थे, वो इस पैटर्न को, इस कला को कोटा लेके आए थे और तब से शुरुआत हुई कोटा डोरिया की। अब हम आते हैं ब्लू पॉटरी ऑफ जयपुर पे। तो ब्लू पॉटरी जो होती है जयपुर की वो एक ट्रेडिशनल क्राफ्ट है और उसका जो ओरिजिन है वो पर्शियन ओरिजिन है। और इसमें जो ब्लू कलर आता है, जो ब्लू पॉटरी होती है इसमें जो ब्लू कलर आता है वो एक डाई यूज करते हैं, वो डाई कोबाल्ट की होती है और उस कोबाल्ट की डाई से इसमें ब्लू कलर आता है। और इसका जो डो होता है, इसके लिए जो पॉटरी बनाने के लिए डो बनाया जाता है, उस डो में क्वार्ट्ज के स्टोन पाउडर को मिक्स किया जाता है, पाउडर्ड ग्लास मिक्स किया जाता है, मुल्तानी मिट्टी, बोरैक्स, गम और वाटर, इन सारी चीज़ों को मिक्स करके इसका डो बनाया जाता है। और कभी-कभी इसमें बहुत सारे कलरफुल चीज़ें मिलाई जाती हैं उसमें कलर्स लाने के लिए, कभी-कभी जैसे येलो और वाइट कलर भी इसमें मिलाया जाता है। पहले सबसे पहले इसको डेवलप किया था मंगोल्स ने। और जो ब्लू पॉटरी है इस, इस टेक्निक से जार्स बनाए जाते हैं, पॉट्स बनाए जाते हैं, वर्सेस होते हैं, टी के सेट्स होते हैं, कप्स होते हैं, ये सारी चीज़ें ब्लू पॉटरी के अंदर बनाई जाती है। इंडिया में ब्लू पॉटरी आई थी फोर्टीन सेंचुरी में। आप देख सकते हैं ये है ब्लू पॉटरी वर्क। इसमें ब्लू कलर से ये जो, जो भी पॉटरी वर्क है इसमें ब्लू कलर का इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा किया है। और येलो और वाइट जैसे मैंने आपको मेंशन किया था, येलो और वाइट कलर का भी यूज़ किया गया है। अब हम आते हैं कठपुतली पे। कठपुतली को पपेट भी बोलते हैं और ये लकड़ी की बनी होती है। जो इसका फेस होता है वो फेस, आईज और जो भी फेस के फीचर्स होते हैं वो लकड़ी के होते हैं और उसके जो नीचे का पार्ट होता है वो कपड़े से बने होते हैं और उसके अंदर कपड़े की स्टफिंग की जाती है और इससे क्या होता है उसमें लचीलापन होता है, तो इस अकॉर्डिंग वो उसको मूव करा सकते हैं कठपुतली को।
जो कठपुतली है वो राजस्थान का मेजर टूरिस्ट अट्रैक्शन है और भाट कम्युनिटी है राजस्थान में जो ये कठपुतलियाँ बनाती है, जिन्हें पपेट्स भी बोलते हैं, ये कठपुतलियाँ बनाती है और उसी के साथ परफॉर्म भी करती हैं। ये जो कठपुतली होती है ये ऑलमोस्ट टू फीट की होती है हाइट में, टू फीट से ज़्यादा मोस्टली नहीं होती है। ये आप देख सकते हैं ये कठपुतली, जैसा कि मैंने आपको बताया, इनका जो फेस होता है वो वुड का होता है और बाकी का पार्ट कपड़े का बना होता है। अब हम आते हैं सांगनेरी हैंड ब्लॉक प्रिंटिंग पे। सांगनेरी की हैंड ब्लॉक प्रिंटिंग काफ़ी ज़्यादा फेमस है। सांगनेर एक टाउन है राजस्थान में और यहाँ की जो प्रिंटिंग की कला है वो पाँच सेंचुरीज ओल्ड है। ये जो कला है प्रिंटिंग की, पाँच शताब्दी ओल्ड है ये कला, इतनी पुरानी है और अभी तक भी ये अपनी एक जगह बनाई हुई है, एक पहचान बनाई हुई है। और ये ईस्ट इंडिया कंपनी के टाइम पे ये एक मेजर एक्सपोर्ट आइटम्स में से एक था। और ये जो डाई इसमें यूज़ की जाती है, इस प्रिंटिंग में जो डाई यूज़ की जाती है वो डाई अभी भी यूरोपियन कल्चर का एक अभिन्न अंग है। तो इस आ, ये जो सांगनेरी हैंड ब्लॉक प्रिंटिंग है, इस ब्लॉक प्रिंटिंग की वजह से बहुत सारे लोग एम्प्लॉयड हैं। आज करीब तीन हज़ार लोगों को इससे एम्प्लॉयमेंट मिलता है राजस्थान में। और इसमें फ्लावर डिज़ाइंस, गॉड्स की डिज़ाइंस, ये ये डिज़ाइंस काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। ये काफ़ी जो इसके बनाए हुए जो कपड़े होते हैं जिसमें हैंड ब्लॉक प्रिंटिंग की जाती है वो काफ़ी लाइट वे लाइट वेटेड होते हैं और उनको पहनने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होती है। और जो डायर्स होते हैं, जो लोग इसको डाई करते हैं, वो ये प्रोसेस स्टार्ट करने से पहले सैंड और वाटर को स्प्रिंकल करते हैं और उसके बाद ये एक प्रिंटिंग टेबल होती है उस पर सैंड और वाटर को स्प्रिंकल करते हैं और उसके बाद उसे एक वेट क्लॉथ से कवर करते हैं और उसके बाद ये पेंटिंग स्टार्ट करते हैं। आप ये इमेज देख सकते होंगे, इसमें ये जो एक टेबल है, इस टेबल में इन्होंने पहले सैंड और वाटर को स्प्रिंकल किया है, उसके बाद इसे वेट क्लोथ से ढकेंगे और उसके बाद इसके ऊपर ये प्रिंटिंग होती है। अब हम आते हैं मोलेला क्ले वर्क पे। मोलेला एक छोटा सा टाउन है राजस्थान में जो कि बनास रिवर है उसके किनारे पे बसा हुआ है। और मोस्टली क्या होता है, फरवरी और मार्च के महीने में जो ट्राइबल्स लोग होते हैं वो यहाँ पे आते हैं और ब्राइटली पेंटेड जो क्ले वर्क होते हैं उनको खरीद के ले जाते हैं। इसमें जो क्ले वर्क होते हैं ये मडी होते हैं, कलर में मडी होते हैं और कई बार इसमें बहुत सारे कलर्स कलर देने के लिए इसमें जैसे रेड कलर आपको देना है तो रेड कलर के लिए गेरू का यूज़ कर लेते हैं उसको कलरफुल बनाने के लिए। और जो एक जो सिंगल पॉटर होता है उन सबकी अपनी एक एक जगह होती है और उसी जगह पे वो लोग खुदाई करते हैं, वहाँ से वो क्ले निकालते हैं, वो मिट्टी निकालते हैं जिससे मोलेला क्ले वर्क बनता है। और क्ले को चिपकाने के लिए जैसे वो आ, उसको जिस प्रकार का आकार देते हैं उनको एक आकार देने के लिए उसमें गम का भी इस्तेमाल होता है। तो वो जो गम होता है वो वेजिटेबल गम होता है जो कि ट्रीज से निकाला जाता है, तो उस वेजिटेबल गम को यूज़ किया जाता है।
अब हम ये आप देख सकते हैं, ये है मोलेला क्राफ्ट। इस तरीके से मिट्टी का काम होता है, क्ले का काम होता है। अब हम आते हैं बीकानेरी भुजिया पे। जो बीकानेरी भुजिया ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। ये एक इंडियन क्रिस्पी स्नैक होता है जो कि बेसन और बहुत सारे स्पाइसेस को मिला के बना होता है। और इसका जो ओरिजिन है वो है बीकानेर का। बीकानेर एक टाउन है राजस्थान में, वहाँ का इसका ओरिजिन है। और इससे आज बहुत लोगों को एम्प्लॉयमेंट्स मिला है। इवन दो विलेज विलेजेस जो एरियाज हैं वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट मिला हुआ है। सितंबर 2010 में इसको इंडियन पेटेंट ऑफिस ने इसको जीआई टैग दिया, यानी कि जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग दिया। और 1877 से ही ये भुजिया चली आ रही है। वहाँ पे महाराजा श्री डंगर सिंह थे जिन्होंने इसको प्रोड्यूस करना स्टार्ट किया था। प्रिंसली स्टेट उस टाइम पे बीकानेर प्रिंसली स्टेट हुआ करता था, तो उन्होंने ये बीकानेरी भुजिया का बनानी स्टार्ट करी थी। उनके कार्यकाल में ये इसका आविष्कार हुआ था। अब हम आते हैं थेवा आर्ट वर्क पे। थेवा आर्ट वर्क एक ट्रेडिशनल आर्ट होती है। इसमें क्या करते हैं, जो 23 कैरेट का गोल्ड होता है उसको मल्टी कलर ग्लास के साथ फ्यूज किया जाता है और उससे एक पैटर्न बनाया जाता है, एक डिजाइन बनाई जाती है, ज्वेलरीज बनाई जाती है। ये जो ग्लास होता है इसको एक स्पेशल प्रोसेस से ले जाते हैं, जिससे क्या होता है कि जो ग्लास होता है उसमें ग्लिटरिंग इफेक्ट आ जाता है, मतलब वो शाइन करने लग जाता है काफी ज्यादा, और इस वजह से जो उसमें गोल्ड होता है गोल्ड हाईलाइट होता है। तो ये जो थेवा आर्ट वर्क है ये राजस्थान के कल्चर को शो करता है। और एक पीस बनाने में, एक सिंगल पीस बनाने में करीब करीब एक महीना लग जाता है। नाथू जी सोनी थे, उन्होंने इस प्रोसेस को इन्वेंट किया था। थेवा आर्ट प्रोसेस को नाथू जी सोनी ने इन्वर्ट इन्वेंट किया था। तो आप देख सकते हैं ये है थेवा आर्ट वर्क। इसमें ये ग्लासेस दिख रहे हैं आपको और ये गोल्ड है, ये 23 कैरेट गोल्ड है। तो इसकी, इसके साथ फ्यूजिंग करी जाती है, इससे डिजाइन्स बनाए जाते हैं और ज्वेलरी बनती है। ये था राजस्थान की ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग्स के बारे में।
आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा और अगर आपकी कोई क्वेरीज हो तो आप उसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thanks for watching this video. Thank you.